बिहार के उपमुख्यमंतरी तेजस्वी यादो गुजरात के एक बैपारी के फेरा में पढ़ चुके हैं अब आज जो अहमदाबाद का मेट्रोपलिटियन कोट है वहाँ पर तेजस्वी यादो के खिलाप या इनके उपर सुनवाई हुई हमने खिलाप इसलिए कहा क्योंकि कि दस गवाँ अब तक कोट में पेस हो चुके हैं अब दस गवाँ के बारे में सुनिए कि दस गवाँ जो पेस हुए हैं वो दस गवाँ तेजस्वी यादों के बयान पर अपनी सहमती देते हैं मतलब कि तेजस्वी यादों के खिलाप बोलते हैं कोट ने तेजस्वी है जिस रास्ते पर उबढ़ रहा है कहा जा रहा है कि तेजस्वी यादों की बिधान सभा की सदस्ता खत्म हो सकती है अगर उनको सजा हो गई तब आगे आपको हम सब कुछ बताएंगे कि आज कोट के अंदर क्या कुछ हुआ जज ने क्या कहा गवाहों ने क्या कहा जो वीडियो का सीडी है उसको लेकर क्या कुछ हुआ लेकिन उससे पहले हमारा परिच है अब नमस्कार में नाम है मोहित कुमार सिंग और आप जनता जंक्षन देख रहे हैं कि सबसे पहले शुरूबात करते हैं कि ते जस्वी यादों का अहमदाबाद मेट्रोपलीटियन कोट में हुआ क्या अब इस मामले को लेकर गुजरात के एक बैपारी ने अदालत में जाकर कहा कि आखिर कोई आदमी कितना भी बड़ा हो, कितना भी प्रभावी हो, वो पूरे के पूरे राज के लोगों को ठग क्यों कह देगा, कैसे कह देगा, अब इस बात को लेकर सुनवाई सुरु हुई, सबसे पहले कोट ने क्या कहा, इस कहां ही को एक एक करके समझिये, कोट ने कहा कि अपने वीडियो कहां देखा तेजस्वी का, उस बैपारी ने कहा, उसके वकील ने कहा, कि हमने एक न्यूज चैनल पर देखा, कोट ने उस न्यूज चैनल को नोटिस जारी कर दिया, कहा कि इस वीडियो के बारे में आकर बताओ, उस न्यूज चैनल ने अपने पत्रकार को भेजा, उस पत्रकार ने आकर गवाही दे दिया और कहा कि हाथ तेजस्वी यादों ने वाकई में ऐसा कहा था और हमने उसको अपने चैनल पर दिखाया था, अब इसके बाद अलग-अलग करके कहा जा रहा है कि अब तक 10 गवाह जाकर वहाँ प वो बार-बार कहा रहे है कि कोट इस बात पर ध्यान दे कि वो आदमी अगर बड़ा है, वो प्रभावी है तो इसका मतलब यह नहीं हुआ कि उसको छोड़ दिया जाए या उसका सजा कम कर दिया जाए और यहीं पर मामला फस्ता है कि अब तक कोट में जो हुआ है, गवाहो फिलहाल विधान सभा की सदस्ता खत्म हो जाएगी, मतलब कि उप मुख्यमंतरी नहीं रहेंगे तेजस्मी यादो, उप मुख्यमंतरी के पत से हटना पड़ेगा, और अब छे तारीक कोट ने कहा है कि हम सुनवाई करेंगे, और छे तारीक कोट इस पर बताएगा, सुनव खबर आती है, उसके बाद खबर आती है कि सीडी की जाच को पूरा करा लिया गया है, कोट ने उसमें मान लिया है कि तेजस्वी यादों ने ऐसा कहा है, और तमाम अलग अलग गवाहों ने आकर अपना बयान दर्ज करा दिया है, अब अगली सुनवाई सबसे महत्तपुर् सकता है, तेजस्वी यादों के लिया से कुछ बुरा हो सकता है, और आगे हमारी नजर बने हुई है कि और क्या कुछ खबर, और क्या कुछ जानकारी वहाँ से निकल कर सामने आती है, जो भी और जानकारी, जो भी और नया अपडेट निकल कर सामने आएगा, सब कुछ आप